जैसा कि दोस्तों मैं आप सभी को BHU BSC NURSING ENTRANCE EXAM की तैयारी करा रहा हूं और प्रीवियस वीडियो में हम सभी ने फंगस से जुड़े हुए कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यू को सॉल्व किया। उसी सीरीज़ को कंटिन्यू रखते हुए आज हम इसके सेकंड पार्ट को देखेंगे, जिसमें कि कुछ हम इंपॉर्टेंट टॉपिक को डिस्कस करेंगे और उनसे जुड़े हुए एमसीक्यू को सॉल्व करेंगे। तो आइए आज के वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो आइए सबसे पहले डिस्कस करते हैं फंगल डिजीज़ इन ह्यूमंस, यानी कि मानव में कवक जनित रोग। तो सबसे पहला है रिंगवार्म, जो कि दांत कहलाता है, जो कि स्किन डिजीज़ है। इसके बाद है एथलीट फुट, जो कि फुट से जुड़ा हुआ यानी कि पैरों से जुड़ा हुआ डिजीज़ है। अक्सर क्या होता है, फंगस की वजह से पैरों में पानी लग जाता है, जिसे आप कहते हैं कि पैरों में पानी लग गया है, तो वो एथलीट फुट ही है। तो एथलीट फुट में होता क्या है कि जो पैरों की उंगलियां हैं, उन पैरों की उंगलियों के बीच में फंगल लग जाते हैं, ठीक है। तो जिसकी वजह से आप उसको कहते हैं पैरों में पानी लग गया है, ठीक है। तो इसको याद रखिएगा। फिर इसके बाद है एस्परजिलोसिस, जो कि लंग्स से जुड़ा हुआ डिजीज़ है। एक और लंग्स से जुड़ा हुआ डिजीज़ है हिप्टोप्लाज्मोसिस। तो ये दोनों रोग यानी कि एस्परजिलोसिस और हिप्टोप्लाज्मोसिस, ये हमारे लंग्स को इफेक्ट करते हैं। फिर उसके बाद है टोरेलोसिस, जो कि लंग्स और हमारे सेंट्रल नर्वस सिस्टम, इन दोनों को इफेक्ट करते हैं। इसके बाद डिजीज़ है मोनिलिएसिस, जो कि हमारे नाखूनों को, हमारे गले को, हमारे मुंह को इफेक्ट डालता है। तो हमारा आज का पहला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन मनुष्यों में एक कवक जनित रोग नहीं है? तो आपको इसमें से बताना है कि कौन सा फंगल डिजीज़ नहीं है। तो दाद, एस्परजिलोसिस, एथलीट फुट, आपने अभी पीछे पढ़ा कि ये तीनों फंगल डिजीज़ है। बट ये जो क्षय रोग है यानी कि ट्यूबरकुलोसिस जो है, जो कि बैक्टीरियल डिजीज़ है, जो कि माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस नामक बैक्टीरिया से होता है। तो यहाँ पर जो हमारा राइट ऑप्शन है ऑप्शन फोर है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में कौन मानव में कवक जनित त्वचा की बीमारी है? तो पीछे आपने देखा था कि त्वचा की बीमारी थी दाद यानी कि रिंगवर्म। राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। जब कवक मृत कार्बनिक पदार्थों से पोषण प्राप्त करता है तो उसे हम क्या कहते हैं? तो कोई भी जीव हो, चाहे कवक हो या कोई भी जीव हो, अगर वह मृत कार्बनिक पदार्थों से अपना भोजन लेता है तो उसे हम बोलते हैं मृतोपजीवी यानी कि सैप्रोफिटिक। तो यहाँ पर हमारा जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी होगा। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन है, दुनिया का पहला एंटीबायोटिक है। तो दुनिया का पहला एंटीबायोटिक है पेनिसिलिन। बाकी सभी एंटीबायोटिक हैं, लेकिन जो ऊपर लिखा हुआ है पेनिसिलिन ऑप्शन फर्स्ट, यही दुनिया का पहला एंटीबायोटिक है। तो बात करें अगर हम पेनिसिलिन की, तो इसको सबसे पहले अलेक्जेंडर फ्लेमिंग नामक साइंटिस्ट ने खोजा था। और पेनिसिलिन जो प्रोड्यूस किया गया था यानी कि अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने पेनिसिलिन की खोज जिस फंगस से की थी उसका नाम था पेनिसिलियम नोटेटम। तो ये दोनों पॉइंट याद रखिएगा। तो सबसे पहला एंटीबायोटिक है पेनिसिलिन और उसको बनाने वाले थे अलेक्जेंडर फ्लेमिंग, और किस फंगस से बनाए थे? पेनिसिलियम नोटेटम से। तो बात करें हम पेनिसिलिन की, यह एक एंटीबायोटिक है जिसका यूज़ किया जाता है जीवाणुओं को मारने में या फिर उसके वृद्धि को रोकने में।
तो अगला क्वेश्चन है, एंटीबायोटिक की खोज किसने की थी? तो फ्लेमिंग ने किया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, कवक से प्राप्त किया जाता है। तो कवक से बहुत सी चीज़ें प्राप्त की जाती हैं, विटामिन, कार्बनिक अम्ल, एंजाइम, अभी पीछे आपने देखा एंटीबायोटिक, शराब, ठीक है। तो बहुत सी चीज़ें प्राप्त की जाती हैं। तो यहाँ पर जो ऑप्शन में दिया हुआ है तीनों है, तो यहाँ पर हमारा जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन फोर होगा, यानी कि ऑप्शन डी होगा, उपरोक्त सभी। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। निम्न में किसका उपयोग डबल रोटी बनाने में किया जाता है? तो डबल रोटी बनाने में ईस्ट का प्रयोग किया जाता है। और याद रखिएगा ईस्ट एक ऐसा फंगस है जो कि एक कोष के रूप में पाया जाता है। तो अब दो क्वेश्चन इससे बनते हैं, पहला तो मैंने बता दिया डबल रोटी में, और दूसरा यह एक कोष की कवक है। अगला है निम्न में कौन एक कोष की कवक है? तो अभी मैंने आपको बताया था कि जो ईस्ट है, जिसे हम खमीर के नाम से भी जानते हैं, यह एक, एक कोष की कवक है। अगला क्वेश्चन है ईस्ट की खोज किसने की? तो ईस्ट की खोज लीवेनहॉक ने की। यहाँ पे राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी। तो ईस्ट का उपयोग बेकिंग इंडस्ट्री यानी कि पावरोटी उद्योग में किया जाता है, बेकिंग इंडस्ट्री में किया जाता है। तो ये करता है क्या कि ये स्टार्च को पहले शुगर में कन्वर्ट करता है और शुगर को अल्कोहल और कार्बन डाइऑक्साइड में कन्वर्ट करता है। तो बेकिंग इंडस्ट्री में मैदे में क्या किया जाता है, ईस्ट को मिला दिया जाता है और जब फर्मेंटेशन होता है, सी ओ टू रिलीज़ होता है, तो ये सी ओ टू क्या करता है, ब्रेड को फुला देता है और उसे स्पॉन्जी बना देता है। तो आपने ब्रेड में देख, देखा होगा ढेर सारे छेद दिखते हैं, वो किसके कारण दिखते हैं, सी ओ टू के कारण दिखते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, किस गैस के कारण डबल रोटी स्पॉन्जी हो जाती है और फूल जाती है? तो अभी मैंने बताया कार्बन डाइऑक्साइड, तो राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किसे ब्रेड मोल्ड कहा जाता है? तो राइजोपस को ब्रेड मोल्ड या ब्लैक मोल्ड भी कहा जाता है, इसको याद रखिएगा। तो ब्लू मोल्ड यानी कि नीला फफूंदी पेनिसिलियम को बोला जाता है, तो याद रखिएगा, ये क्वेश्चन पूछा हुआ है कई बार। तो ब्लू मोल्ड पेनिसिलियम को, ब्रेड मोल्ड की बात करें तो राइजोपस को ब्रेड मोल्ड बोला जाता है और डंग मोल्ड की बात करें तो म्यूकर को बोला जाता है। इसके अलावा ब्लैक मोल्ड और पिन मोल्ड राइजोपस को भी बोला जाता है और ब्लैक मोल्ड और पिन मोल्ड म्यूकर को भी बोला जाता है। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि blue mould Penicillium, bread mould Rhizopus और डंग मोल्ड म्यूकर। अगला क्वेश्चन है, खाने योग्य मशरूम का उदाहरण है। तो खाने योग्य जो मशरूम होता है वो होता है एगेरिकस। सभी मशरूम खाने योग्य नहीं होते, कुछ जातियाँ जो होती हैं वो जहरीली होते हैं, जैसे कि एमानिता, यह एक जहरीली जाति है, लेकिन जो खाने योग्य मशरूम है वो है एगेरिकस। तो यहाँ पर कुछ एडिबल फंगस यानी कि खाने योग्य फंगस का नाम दिया हुआ है, जैसे कि एगेरिकस, मोर्सेला, ठीक है। वहीं कुछ जातियाँ जो होती हैं वो जहरीली होती हैं, जैसे कि एमेनिटा और बोलेटस। तो आप इनको भी याद रखिएगा क्योंकि इनसे भी क्वेश्चन बनते हैं।
तो अगला क्वेश्चन है, डैश को ब्लू मोल्ड भी कहा जाता है। तो किसे ब्लू मोल्ड बोला जाता है? तो अभी हमने देखा पेनिसिलियम को। तो राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है, सूक्ष्मतम कवक है, मतलब कि सबसे छोटा कवक कौन है? तो ईस्ट है, क्योंकि मैंने बताया था ये एक कोश के रूप में पाया जाता है। और जो सबसे बड़ा कवक है वो है जायंट पफबॉल। तो याद रखिएगा कि जायंट पफबॉल सबसे बड़ा फंगस है और सबसे छोटा फंगस है ईस्ट। तो आइए नेक्स्ट हम बात करते हैं लाइकेन की। तो लाइकेन सिम्बियोटिक का सबसे अच्छा उदाहरण यानी कि सहजीविता का सबसे अच्छा उदाहरण है। इसमें दो कंपोनेंट होते हैं, कवक भाग होता है जिसे हम बोलते हैं माइकोबायोंट और दूसरा भाग होता है शैवाल भाग जिसे हम बोलते हैं फाइकोबायोंट। तो लाइकेन के अंदर ये जो कवक और शैवाल है इन दोनों के बीच जो रिलेशन है उसे हम हेलोटिज्म भी कहते हैं। तो इसे याद रखिएगा, इससे भी क्वेश्चन पूछा जाता है। तो इनके बीच जो रिलेशन होता है उसे हम बोलते हैं हेलोटिज्म। दूसरी बात, अगर हम बात करें इनके जनन की तो इनमें अलैंगिक और लैंगिक जनन दोनों होते हैं, लेकिन ये जो जनन होता है केवल कवक वाले भाग से ही होता है। आइए नेक्स्ट हम बात करते हैं कवक के आर्थिक महत्व की। तो सबसे पहले हम बात करते हैं भोजन के रूप में। तो रेनडियर मॉस या क्लेडोनिया, इसका उपयोग आर्कटिक क्षेत्र में भोजन के रूप में किया जाता है। तो रेनडियर मॉस और क्लेडोनिया ये दोनों लाइकेन हैं जिनका उपयोग रेनडियर और मवेशियों के द्वारा भोजन के रूप में किया जाता है। तो ये आर्कटिक क्षेत्र में उपयोग होता है। इसके बाद है आइसलैंड मॉस, ये भी एक लाइकेन है जिसका उपयोग आयरलैंड में केक बनाने के रूप में होता है। इसके बाद हम बात करें इंडोकार्पन, जिसका उपयोग जापान में सब्जी के रूप में किया जाता है। और अगला है परमेलिया, इसका उपयोग दक्षिण भारत में करी बनाने में किया जाता है। बात करें हम इसके औषधि गुण की, तो औषधि बनाने में लाइकेन का उपयोग किया जाता है और इसके साथ साथ डाई यानी कि कलर बनाने में भी इसका उपयोग करते हैं। वही बात करें हम लिटमस पेपर बनाने में, तो लिटमस पेपर बनाने में रोसेला और लशालिया इन दोनों लाइकेन का प्रयोग किया जाता है। तो बड़ा इंपॉर्टेंट है रोसेला, इसको याद रखिएगा। इसके अलावा इत्र बनाने में, धूप, हवन सामग्री और साबुन के निर्माण में, शराब बनाने में, और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट एक टॉपिक और है कि इसका उपयोग वायु प्रदूषण में संकेतक के रूप में किया जाता है। तो जिस वातावरण में एस ओ टू गैस की मात्रा अधिक होती है वहाँ पर लाइकेन संकेतक के रूप में यूज़ किया जाता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट थे लाइकेन से जुड़े हुए। तो आइए चलते हैं क्वेश्चन की ओर। शब्द लाइकेन किसने दिया था? तो शब्द लाइकेन थियोफ्रेस्टस ने दिया था। तो राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, कवक और शैवाल दोनों से मिलकर बनते हैं। तो हम सभी जानते हैं कवक और शैवाल दोनों से मिलकर बनता है लाइकेन, ठीक है। कवक वाले भाग को हम बोलते हैं माइकोबायोंट और शैवाल वाले भाग को हम बोलते हैं फाइकोबायोंट। अगला क्वेश्चन है, लाइकेन में कवक और शैवाल के सहजीवी संबंध को कहते हैं। तो अभी पीछे मैंने बताया था कि लाइकेन में कवक और शैवाल के सहजीवी संबंध को हम बोलते हैं हेलोटिज्म। तो यहाँ पर आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन ए है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। लाइकेन के संबंध में गलत कथन को चुने। तो इसमें से आपको लाइकेन से रिलेटेड गलत संबंध बताना है। तो इसे मृदा निर्माण भी कहा जाता है, ये भी सही है। यह प्रदूषक के संकेतक यानी कि प्रदूषण के संकेतक के रूप में यूज होता है, ये भी सही है। देखिए यहाँ पे मैं आपको एक इंपॉर्टेंट पॉइंट बता देता हूँ, जो लाइकेन होते हैं ये एस ओ टू यानी कि जहाँ पर सल्फर डाइऑक्साइड गैस की मात्रा अधिक होती है प्रदूषक के रूप में, वहाँ पर ये नहीं उगते। तो इसलिए इनका उपयोग जैसा कि मैंने पीछे बताया था एज ए इंडिकेटर यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो यह प्रदूषक के संकेतक के रूप में भी यूज़ होते हैं। इसके अलावा जो अगला ऑप्शन है, ऑप्शन है औषधि के रूप में इसका उपयोग किया जाता है, तो ये भी सही है। लेकिन यहाँ पर जो हमारा राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, इनमें से कोई नहीं, क्योंकि क्वेश्चन पूछा हुआ है कि लाइकेन के संबंध में गलत कथन चुने, तो इनमें सभी कथन सही हैं, तो यहाँ पर ऐसा कोई भी कथन नहीं है जो कि गलत हो। तो यहाँ पर हमारा जो राइट ऑप्शन बनता है वो है ऑप्शन सी। तो आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। कवक जो पेड़ों की छाल पर वृद्धि करते हैं, तो, तो यहाँ पर तो कवक लिखा है और नीचे लाइकेन लिखा हुआ है, तो दोनों क्वेश्चन बन सकता है और दोनों का एक ही आंसर होगा। तो आपको बताना है कि कवक या लाइकेन जो पेड़ों की छाल पर वृद्धि करते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं। तो प्रीवियस पार्ट में मैंने इसका आंसर आपको बता रखा है। तो इसका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन सी है कॉर्टिकोलस, यानी कि कवक और लाइकेन जो कि पेड़ों की छाल पर वृद्धि करते हैं उन्हें हम बोलते हैं कॉर्टिकोलस। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। आपको आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। अभी कवक से जुड़े हुए और भी टॉपिक हैं और, और भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जिन्हें मैं अगले पार्ट में डिस्कस करूंगा। तो सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। तो मिलते हैं अगले पार्ट में, यानी कि पार्ट थर्ड में, जिसमें कि हम मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।